तुहाडे अवचेतन मानदी शक्ति डक्टर जौसर्फ मरफि एह पुस्तक तुहाडे जीवन विच चमतकार कि में कार सकदी है मा सारी दुनिया विच हर तरह दे लोका दे जीवन विच चमतकार हूं दे देखे हन चमतकार तो हड़े नाल वी हो सक्दे हन बेशर्ते तुसी अपने अवचेतन मान दी जादू इस शक्ती दा इस्तमाल शुरू कर देओ एह पुस्टक तुहनू एह सिक्हों लई लिखी कई है की तुसी अपने अवचेतन मान दी शक्ती नाल अपनी तकदीर के में बनाओ इनसान अपने अवचेतन मानवे चज्जिमे सोचदा है उसे तरह दा ओहो बन जानदा है कि तुसी इन्ना सवालां दे जवाब जानदे हो एक व्यक्ति दुखी क्यों होंदा है जदो की दूज्जा खुश क्यों होंदा है एक व्यक्ति सुखी अते समरिद क्यों होंदा है जदो की दूज्जा गरीब अते दुखी क्यों होंदा है एक व्यक्ति पैपित ते व्याकुल क्यों होंदा है जदो की दूज्जा आस्थावान ते आतम विश्वाशी क्यों होंदा है एक व्यक्ति दे कोल सुंदर आलिशान बंगला क्यों होदा है जदो की दूज़ा चोपड़ पटी विच क्यों रहिंदा है एक व्यक्ति बड़ा सफल क्यों होदा है जदो की दूज़ा बुरी तरह असफल क्यों होदा है एक बुलारा सिर मोर अते आसदारन तो औरते हर्मन प्यारा क्यों होंदा है जदो की दूज़ा ओस्त अते बदनाम क्यों होंदा है एक व्यक्ति अपने कामजा पेछे विच माहर क्यों होंदा है जदो की दूज़ा जिंदगी पर मेनत करन दे बावजुद कुछ हासल क्यूं नहीं कर पूंदा एक व्यक्ति आसाद बिमारी तो ठीक क्यूं हो जदा है जदो की दूज़ा नहीं हो पूंदा इन्ने सारे चंगे द्यालो अते तार्मक लोग इन्नी ज्यादा मान सकते स्रीर की तसीखे क्यूं चेल देहना कई अनैतक अते आतरमी लोग सफल समरिद अते तांदरुस्त क्यूं हो देहना एक व्यक्ति दा व्यावता जीवन सुखी क्यूं हुंदा है जदो की दूजे दा दुखी आते कुल्ठत क्यूं हुंदा है की तो हड़े चेतन आते अव चेतन मानदी कार्ज शैली विचे इना सवालां दा कोई जवाब मेल साकदा है निश्चे तौरते मिल सकदा है इह पुस्तक क्यों लिखी गई है इसे तरह दे बहुते सवालां दे जवाब दसन दी डूंगी इच्छा दे कारण ही मैंनु एह पुस्तक लिखन दी प्रेर ना मिली मैं मस्तिशक दी मुडली सचाई नू सवकी तो सवकी पाशा विच समझवन दी कोशिश कीती है मैं मनदा हा की जीवन ते मस्तिशक दे मुडली अते बुने आदी नहीं मानू रोजानना दी सवकी पाशा विच समझवना पूरी तरह संबव है तुसी इस पुस्तक विच ओही पाशा पड़ूगे जेड़ी अखबारां, रिसालियां, दफ्तरां आते करां विच मिल दी है मैं तु हाड़े कुल इस पुस्तक दा अधियान करन आते इस विच दसियां गयां तकनीका नू अमल विच लेओं दा नवेदन करदा है मैंनो पूरा जकीन है की इस तरह करन वाल तुसी उस चम्तकरी शक्ति नू जान पावोगे जेड़ी की तु हाड़े दुचिती, संताप, उदासी, आते आ सफलता दी हफ़डा दफडी तो बाहर कड़ देवेगी एह शक्ति तुहानो अपनी सची मंजल तक पहुँचाओं दा मार्ग दर्शन देवेगी तुहाड़ी समस्या नू सुल जाएगी तुहानो पावना तमक अते सरीरक बेडियां तो मुक्त करेगी आते तुहानो सुतंतरता खुशी ते मार्सक शांती दे राजसी मार्ग ते पहुचादेवेगी तुहाड़ी अवचेतन मन दी एह चमतकारी शक्ती तुहाड़ी हर बेमारी नू ठीक कर सकती है एह तुहानो दुबारा तांदरुस्त उतसाही अते शक्ती शाले बना सकती है जदो तुसी अपने आतरक शक्तियंदा पर योग करना सिख लवोगे ता तुसी डार दी कैद तो मुक्त हो जावोगे अते एहो जे अनांद माई जीवन दा स्वाद चाख लवोगे जिसनो पाल ने इश्वर दी संतान दी अनांद दाएक मुक्ती किया है चम्तकारी शक्ती के वें पराप्त करिए साड़े लई अवचेतन मान दी चम्तकारी शक्ती दा साबतो वड़ा सबूत एह होगे कि साड़ी बिमारी ठीक हो जावे ता ही सानो इस उते प्रोसा होवेगा कई साल पहला मैं अपने एक ट्यूमर दा इलाज कीता सी जिसनो डक्टरा दी पाशा विच सारकोमा केहा जांदा है मैं इह इलाज अपने अवचेतन मान दी उस शक्ती रही कीता जिसने मेरे सरीर दी रचना कीती है आते जेडी मेरे सारे महत पूरन सरीर कारजा नो ने रंतर कर दी है उस ट्यूमर नो मैं जिस तक्रीक नाल ठीक कीता ओह तक्रीक इस पुस्तक विच अगे विस्तार नाल दरसाई गई है मैंनो पूरा यकीन है कि इस नाल दुनिया नो भी उस उपचार के शक्ती उते प्रोसा हो जावेगा जेडी की साड़े सारे अदे अवचेतन मान दी डुगाई विच मजूद है एक बजूर्ग डक्टर मितर दी सला नाल मैंनो अचन चेत ही एह अहसास होया कि जद अवचेतन मान दे रचनातमक ग्यान ने मेरा पूरा स्रीर अते एह सारे अग बनाए हान ता एह अपनी बनाई होई चीज नो ठीक क्यों नहीं कर सकदा पुरानी मनौत है डक्टर साट उते पटी करदा है इश्वर उस नो ठीक करदा है कारगर पराथना नाल चमतकार हुंदेहन वग्यानक पराथना मस्त इश्क दे चेतन अते अवचेतन सत्रा दे विचकार दी एहो जही एक सारता पूरन आपसी प्रती किरिया है जिसनाल किसे खास उदेश नो पौन लई वग्यानक तरीका नो निर्देशत कीता जानदा है एहे पुस्तक दुहाडे अंदर शूपी होई अनंत शक्ती नो इस्तमाल करेंदा वग्यानक तरीका सिखाएगी एहे पुस्तक दुहाडे नो अहो सारा कुछ पौन ले समराथ बनाएगी जेड़ी तुसी जीवन विच सच मुच चाउदे हो तुसी जादा सुखी पूरन ते समरिद जीवन चाउदे हो इस चमतकारी शक्ती दा इस्तमाल करके अपने रुजाना दे जीवन नो सुखी बनाओ अपने काम तन दिया दिया समस्या वानो सुल जाओ ते परिवार के रिष्टिया विच में ठास ले आओ इस पुस्तक नो वार वार पड़ो इस तो दो हनो जानकारी मिलेगी कि एहे अदबुद शक्ती कि में काम करदी है अते तुसी अपने अंधर शूपी होई प्रेर ना अते बुद्धी मानी नो सामने कि में ले आ सकदे हो अव चेतन माननों पर बावत करन दिया सौखिया तकनीका सिख लवो अपने शक्ती दे अनंत पंडार नो इस्तमाल करन दा नवा वग्यानक तरीका अपनाओ इस पुस्तक नो बड़े त्यार नाल इमानदारी अते प्रेम नाल पड़ो विश्वाश रखो कि एहे तो हाड़ लिहरानी कुन मदद कर सकदी है हो सकदा है अते मेरा मनना है इज ही होवेगा इह तो हड़े जीवन दा निरनायक बोड़ साबत होवे हर व्यक्ति प्राथना करदा है कि तुसी जान दे हो कारगर प्राथना किवे किती जान दी है किन्ने लंबे समें तूं नेमत प्राथना क करना शड़ दिता है आम तोर ते खत्रे जा मुसीबत बिमारी जा मौत दे नजदीक ओंते जा बिखडे वेले विच प्राथनावा मुहों क्यूं निकल दिया हाना रुजाना दिया खबरा उते नजर सानी करो देश वासी किसे असाद बिमारी तों पीड़त बच्चे लई प् देशा विचकार आमन वास्ते दुआवा मंगियां जा रही हैं किसे ख़दान अंदर पानी पारजान कर नफसे होए खनी का लई प्राथना कीतियां जा रही हैं बचन तो बाद उनने वी एहे दस्या की उनने वी बचा दा इंतजार करन वेले प्राथना कीती सी बेशक मुस मुसीबत दा इंतजार क्यों करिये प्राथना दे नाट की चमतकार अखबारां दियां सुर्खियां विच शापदे रही हैं जेडे इस गाल दा सबूत हैं कि प्राथना कारगर हुंदी हैं लेकर प्राथना दे होर परकार वी हैं जिमें बच्चें दियां निक्यां निक्य पराथनवा हर दिन रोटी खान वेले राब दियाद राब नाल संचारन दी इच्छा नाल कीती गई तार्मक अरादना मैं बड़े लम्मे समय तक पराथना दियाँ वपिन विदियादा अधियान कीता है मैं आप भी अपने जीवन विच इस शक्ति नो महसूस कीता है इस तो मैं कई एहो जहे लोग का नाल वी गालबात ते काम कीता है जिनना नो पराथना मा नाल बड़ा फाइदा होया है आम तो और ते समस्या एह आउंदी है कि किसे दूजे नो पराथना करना कि मैं सखाया जावी मुसीबत में चफसे होए लोग का लई तार्किक टांग नाल अनो काट चार देंदी है नँ अनो कोई सौखा जे आफ पार मूला चाहिदा है जिस दी ओहो पालना कार सकना कोई कारगर तरीका जड़ा सौखा ने खास होवे इस पुस्तक दी अनो की वशेष्टा एह है कि एह विवहारक य capable पूरक है इस विच तो हनो सौखिया तकनीका ते कारगर फार्मूले मिल गे जिना नो तुसी रुजाना दे जीवन विच अजमा सकदे हो इह सुखिया तक्नीका में दुनिया पारदे लोका नो उसे खलाई है इस पुस्तक दे कुछ गलाँ खास तौरते तो हड़ी मदद करने गिया इस विच इह रहस खोले गया है कि तुसी जिस वस्त लई पराथना करदे हो अक्सर तो हणो उस दे उल्ट नतीजे क्यों मिल दे हन दुनिया पारदे हजारा ही लोका ने मेंनो पुछिया वार वार पराथना करन दे बावजुद मैंनो मंगी होई चीज क्यों नहीं मिली इस पुस्तक विच तो हानो इस दाकारन पता चल जावेगा इस विच अवचेतन माननों पर बावित करन ते सही जवाब पौन दे तरीकें दाजेडा सपश्टी करन दिता गया है उस नल इह अस दारन तोरते होर मूलवान बन जादी है इह आउके वेले हमेशा मदद करेगी तुसे किस चीज ते परोसा करते हो बहुत सारे लोग सोच दे हन की विच्टी दे पराथना दा जवाब उस चीज दे करन मिलदा है जिस विच उह विश्वाश करदा है इंज नहीं है उस नो ता जवाब अपने विश्वाश दे करन मिलदा है पराथना दा फालता ताद ही मिलदा है जद व्यक्ती दा अवचीतर मान उस व्यक्ती दी मान सक तस्वीर जां विचारते प्रति किरिया करकी उसनों हकीकत विच बदल देंदा है विश्वाश दा इह नियम दुनिया दे सारे तरमादा गुपत सिदात है इह उनना दे मनों वग्यानक साथ दा शुपया होया कारण है तारमक्व पिनता दे बावजुद बोद इसाई मुस्लिम ते यहूदी लोकानो अपनी प्राथनावा दे जवाब मिल दे हन इंज किमें हो सकदा है इस दा कारण इह है कि प्राथना दे जवाब किसे खास आस्था तरम जुडा, कर्मकांड, संसकार अरादना, पजन, मंतर, बली, जांचडावे कारण नहीं मिल दे जवाब दा उस आस्था जा मान सक सवी किर्थी दे कारण मिल दे हन जिस दे नाल प्राथना कीती जांदी है जीवन दा नियम आस्था दा नियम है आस्था जा विश्वाश नू संखेप विच तुसी मन जा मस्तिश्क दा विचार कैसक दे हो व्यक्ती जिमें सोचदा है महसूस अते विश्वाश करदा है उज दे ही उस दा मन स्रीर ते हालत होंदे हन तुसी की कर रहे हो अते क्यूं कर रहे हो एह जान लें तो बाद तुसी अवचेतन मन दी मददनाल एहो जही तकनीक तियार कर सकदे हो जड़ी तो हनो जीवन दिया सारियां चंगियां चीज़ां दिलान सफल प्राथना दा असल अर्थ मनो कामना पूरी होना है इच्छा प्राथना है हर व्यक्ती सेहत खुशियां सु रख्या मान सक शांती ते सच्ची अभी व्यक्ती दिया इच्छा रखदा है लेकन साड़े विचो किने लोग इना नू पालें दिहान यूनिवर्सिटी दे एक परफेसर ने कुछ समा पहला मेनू किहा सी मैं जानदा हा की जेकर मैं अपने मान सक नजरिये नू बदल लवा अपने पावना अत्मक जीवन नू नवी दिशा दे देवा ता मेरे हिर्दे दिस्थिती सुदर जावेगी मैं इह गाल जानदा हां परेशानी ये है कि मेरे कुल इंज करनदी कोई तकनीक पर किरिया जा कारजविदी नहीं है मेरा मन मस्तिशक कैस मस्यावा उते इथे उते पठकदा रेंदा है अते मैं उठत दुखी ते हारा होया महसूस करदा है इस परफैसर दे मान विच संपूर्न सिहत दी इच्छा सी उस नू ता केवल इस दा ग्यान नहीं सी कि उस दा दिमाग किमें काम करदा है इस ग्यान नाल ओहो अपनी मनौत पूरी कार सकदा सी अते एही होया इस पुस्तक विच दसियां गईयां उपचार कविदियां दे पर योग नाल ओहो पूरन तो औरते सिहत मद हो गया सारे व्यक्तियां विच सुदीवी मस्तिशक अंश है तो हाड़े अवचितन मन दी चमतकारी शक्तियां उस समय वी मजूद सन जदो तुसी जा मैं पैदा वी नहीं होया सी जद कोई चर्च नहीं सी जद दुनिया ही नहीं सी जीवन दी महान सदीवी सचाईत सिदात उस समय वी मजूद सन जदो कोई तर्म शुरू भी नहीं होया सी मैं तो हनो नवेदन करदा हां कि अगे आउन वाले अद्याए विच तुसी काया पल्ट कर देन वाली शक्ती ते उस दी उपयोगता नू चंगी तरा नाल जान लवो इह मांसकते स्रीर का सटां दे कानू परदेवेगी डरे हो इमाननू होसला देवेगी अते तुहानू गरीबी असफलता दुख चाट ते कुंधा दी सी मामा तो पूरी तरा अजाद करदेवेगी तुहानू ता बस मांसकते पावनातमक तौरते उस चंगी चीज दे नाल जुड़ना है जिसनों तुसी हकीकत बनावना चाओ दे हो तो हड़े अवचेतन मन दी रचनात्मक शक्तियां इसे दे अनुसार प्रति किरिया करन गियां आज ही हुने तो ही शुरुवात कर देओ अपने जीवन मिच चमत का रहूं देखो इंज तदों ताक कर दे रहो जदो ताक की सूर्ज ना निकल आवे ते हनेरा दूर ना हो जावे झाल